आज का जो टॉपिक हमारा है वो है indus water treaty वाला। ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, इवन अभी लेटेस्ट JKP Constable का जो एग्जाम है वहाँ पे सिलेबस में मेंशन करा गया है। इस टॉपिक को एक ही वीडियो में कवर करेंगे, जितना भी इंपॉर्टेंट सेक्शन है और थोड़ा डेप्थ में जाके भी इस टॉपिक को कवर करेंगे, सो that कहीं से भी क्वेश्चन आ जाए आप आराम से यहाँ पे मार्क्स जो है वो अटेंड कर लोगे, मार्क्स यहाँ पे गेन कर लोगे। तो स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। सबसे पहले जहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन बन सकते हैं या फिर आज तक एग्जाम में क्वेश्चन आते थे वो कहाँ से आते थे, वहां से ही हम स्टार्ट करते हैं। Indus Water Treaty की बात करेंगे, नाम से आपको देखने को मिल रहा है इंडस, यानी कि एक Indus Water, एक इंडस रिवर सिस्टम है। इंडस रिवर सिस्टम में सिर्फ इंडस नदी नहीं आती है, इसके साथ और भी नदियां आती हैं। तो इन सभी के वाटर को लेकर, पानी को लेकर एक समझौता करा गया है। तो एक वाटर डिस्ट्रीब्यूशन ट्रीटी है कि किस तरह से जो इन नदियों का पानी है उसे डिस्ट्रीब्यूट करा जाए, इस पर एक सहमति बनी है, एक समझौता हुआ है, उसी को हम कहते हैं Indus Water Treaty. और ये समझौता कौन से दो देशों के बीच में हुआ है? इंडिया के बीच में और पाकिस्तान के बीच में। पहला पॉइंट आपको ये समझना होगा, Indus Water Treaty किसके बीच की ट्रीटी है? इंडस में I N D India आपको देखने को मिल रहा है, तो वहां से आप नाम याद रखिएगा, इंडिया और इंडिया के साथ पाकिस्तान, इन दोनों के बीच की ये वाटर ट्रीटी है। सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको पता होना चाहिए, इस ट्रीटी को साइन कब करा गया था? ये ट्रीटी जो है वो 19 सितंबर 1960 को साइन करी गई थी। यहाँ पर भी आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी, आप ऐसे समझिए 1947 में देश आजाद हुआ, यानी कि नाइन्टीज की यहाँ पर बात करी जा रही है। इतना क्लियर हो गया। 90 में ही 1947 की बात करें देश आजाद हो तभी इंडिया पाकिस्तान अलग हुए, पैसा बोलोगे तो यानी कि 19 में इंडिया पाकिस्तान अलग हुए तो 19 को ही ये जो ट्रीटी है वो साइन करी जाएगी। अब दूसरी बात, अगर आपको डेट तो आपको याद होगी उन्नीस सौ सैंतालीस में इंडिया पाकिस्तान अलग हुए। अगर आपको मंथ भूल जाता है, सितंबर मंथ जो है वो नाइन्थ मंथ होता है, तो देखिए ऑब्वियसली बात है नाइनटीन उन्नीस महीने तो होते नहीं है, लेकिन नाइन आपको जरूर देखने को मिल रहा है, तो नाइन्थ मंथ में ही ट्रीटी साइन हुई थी, यानी कि सितंबर के मंथ में हुई थी। उसके बाद ईयर कौन सा था? ईयर 19 ही है, बस साथ में 60 लगा दो, वो भी आप ऐसे कर सकते हो, 9 है आप 9 को उल्टा कर दो 6 बन जाएगा, तो 196, इसके बाद आप 0 लगा देना अपनी तरफ से। तो इस तरह से आप डेट भी इस ट्रिक की हेल्प से याद कर सकते हो। तो Indus Water Treaty India Pakistan के बीच में साइन होती है, कब होती है? 19 सितंबर 1960 को साइन होती है। अब साइन कहाँ पे करा जा रहा है इसे? कराची, यानी कि पाकिस्तान में साइन किया गया। तो आप ऐसे समझिएगा, मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि Indus Water Treaty को कहाँ पर साइन करा गया, मैं आपसे पूछ रहा हूँ बताइए Indus Water Treaty को कहाँ पर साइन करा गया? तो कहाँ पे करा गया? K A R A C H, अब बस करा से कराची बना लो, तो Indus Water Treaty को कहाँ पे साइन करा गया? कराची में साइन करा गया। तो यहाँ से अब एक ट्रिक आपकी और बन रही है। इन सभी पॉइंट्स एग्जाम में क्वेश्चन बना करते थे, आज की टाइम थोड़े अलग लेवल के क्वेश्चन बन सकते हैं, बट हमें सारे पॉइंट कवर करने हैं।
अब एक और important point, Indus water treaty जो है किसके बीच में साइन करेगी? इंडिया पाकिस्तान के बीच में तो ठीक है, इंडिया की तरफ से कौन था? इंडिया की तरफ से उस टाइम पे इंडिया के प्राइम मिनिस्टर हुआ करते थे जवाहरलाल नेहरू। इंडिया की तरफ से अगर मैं आपको पिछली साइड में लेकर जाऊँ, आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है, है ना, कुछ दो इमेजेस आपको देखने को मिल रही है, तीसरी एक और आपके बाद में थोड़ी देर में स्क्रीन में आपके सामने आएगी। तो इंडिया की तरफ से प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू, पाकिस्तान की तरफ से प्रेसिडेंट बोलो, फील्ड मार्शल बोलो, अयूब खान। तो दो पर्सन जिनके बीच में मेनली ट्रीटी साइन करी गई है वो है पंडित जवाहरलाल नेहरू और पाकिस्तान की तरफ से प्रेसिडेंट अयूब खान। तो ये भी समझ आ गया ट्रीटी साइन कब हुई है, कौन से ईयर में हुई है, कहाँ साइन हुई है, किस किस के बीच में साइन हुई है, ये सारे पॉइंट आपको यहाँ पर समझ आ गए होंगे। इसमें नेगोशिएटर कौन रहा, मीडिएटर बोलो या फिर ब्रोकर बोलो, वो कौन रहा? वो यहाँ पर वर्ल्ड बैंक रहा। यानी कि ये ट्रीटी में कई तरह के कन्फ्लिक्ट्स चल रहे थे, सहमति नहीं बन रही थी, तो दोनों देशों को बुला के एक सहमति बनाई गई। वो मीडिएटर का रोल किसने, जैसे दो घरों में लड़ाई होती है, दो लोगों में लड़ाई होती है, तीसरा बंदा बीच में आके सुलझाने की कोशिश करता है। वैसे आप यहाँ पे समझो कि यहाँ पे जो मीडिएटर या फिर ब्रोकर रहा वो कौन रहा? वर्ल्ड बैंक रहा। लेकिन आज के टाइम पे तो हम वर्ल्ड बैंक बोलते हैं। वर्ल्ड बैंक का जो ओरिजिनल नेम हुआ करता था वो आई बी आर डी हुआ करता था। आई का मतलब है इंटरनेशनल, बी का मतलब है बैंक, आर का मतलब है रिकंस्ट्रक्शन, डी का मतलब है डेवलपमेंट। आपके एग्जाम में फुल फॉर्म आनी है, आपको मैं ऑलरेडी करवा चुका हूँ, तो वहां से ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में बन सकता है। आई बी आर डी की फुल फॉर्म क्या है? International bank for reconstruction and development. तो आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि indus water treaty में नेगोशिएटर कौन रहा, मीडिएटर कौन रहा, ब्रोकर कौन रहा। क्या पता आपको वर्ल्ड बैंक ऑप्शन में ना देखने को मिले, आपको आई बी आर डी की फुल फॉर्म लिखी होगी, तो इस पर भी आपको फोकस करना होगा। तो देखो आप ऐसे समझिएगा यहाँ पर कि ट्रीटी साइन हो रही है, काफी खर्चा इसमें आने वाला है। अब खर्चा आने वाला है, इंडिया बोलेगा मैं नहीं करूंगा, पाकिस्तान बोलेगा मैं नहीं करूंगा, तो इंटरनेशनल लेवल का एक बैंक आ गया है जो यहाँ पे खर्चा कर रहा है। आप इस तरह से इसको याद करने का तरीका समझ सकते हो। तो एक इंटरनेशनल बैंक है रिकंस्ट्रक्शन डेवलपमेंट वाला, जिसे वर्ल्ड बैंक कहते हैं, ये यहाँ पर मीडिएटर का रोल प्ले करते हैं। अभी वर्ल्ड बैंक की बात करेंगे, ये कब स्टैब्लिश होता है? 1944 में इसकी स्टैब्लिशमेंट होती है और उसके हेडक्वार्टर आज के टाइम में वॉशिंगटन डीसी में है। ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको पता होने चाहिए। अगर ये स्लाइड क्लियर हो गया, चलेंगे नेक्स्ट वाली स्लाइड आपको बताना चाहूंगा। इससे पहले जो क्वेश्चन आपका है नो jammu kashmir के नाम से प्लेलिस्ट है, वहां पर पुरानी वीडियोस अवेलेबल है, आप वो वाली वीडियोस भी देख सकते हो। सभी आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो JKP Constable के लिए, वो वीडियोस बेस्ट रहने वाली है। अब हम चलते हैं indus water treaty की बात करेंगे। इसमें पहले ओवरव्यू समझ लेते हैं। मैंने आपको कहा कि इंडस वाटर सिस्टम की बात करेंगे, इंडस नदी अकेली नहीं है, इसमें और भी नदियां आके मिलती हैं। एक इंडस नदी तो है ही आपको देखने को मिल रहा है, फिर झेलम नदी है, फिर चेनाब नदी है, फिर रावी नदी है, फिर आपको ब्यास नदी भी देखने को मिल रही है, सतलुज नदी देखने को मिल रही है। ये पांच नदियां अपने आप में और एक छठी नदी इंडस नदी, ये सभी मिला के इंडस रिवर सिस्टम बनाते हैं। और फाइनली इंडिया से होकर ये पाकिस्तान को ऑक्यूपाइड कश्मीर से होकर पाकिस्तान में एंटर करती है, फिर ये फाइनली जाके कहाँ पे, अरेबियन सी में गिर जाती है। वहां पे भी अगर इंडिया की बात करेंगे, थोड़ा सा गुजरात का जो पोर्शन उसको टच करने के लिए ट्राई करता है, थोड़ा सा हल्का सा टच भी करता है, आप ऐसे समझ लीजिए। यानी कि पाकिस्तान से होके फिर से इंडिया को टच करता है, आप इस तरह से हल्का हल्का समझ सकते हो। वहां पर जाने की जरूरत नहीं, फिलहाल इतना समझिए कि इंडस वाटर सिस्टम की बात करें, इसमें छह तरह की नदियां आपको देखने को मिलती हैं। अब ये हर एक नदी के बारे में डेप्थ में हमें समझने की जरूरत नहीं है, क्योंकि टॉपिक है इंडस वाटर ट्रीटी। जितना हम इंडस वाटर ट्रीटी से रिलेट करेंगे उतना हमारे लिए बेटर रहने वाला है। ये सब कुछ हम इंडियन ज्योग्राफी में भी पढ़ेंगे, अलग से भी पढ़ते रहेंगे, jammu kashmir की ज्योग्राफी में पढ़ेंगे। फिलहाल हम इंडस वाटर ट्रीटी की तरफ आते हैं। अब इसमें क्या कहा गया, इसमें यह कहा गया कि देखो जो इंडिया है, इंडिया क्या करेगा, जो देखो वेस्टर्न रिवर्स, वेस्टर्न रिवर्स का कंट्रोल किससे दिया गया, वेस्टर्न रिवर्स में कौन सी कौन सी नदियां आती हैं, इंडस, चेनाब और झेलम। इसको आप इस तरह से याद कर सकते हो। आईसीजे की फुल फॉर्म आपको पता होगा, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस आता है, आप सभी ने सुना होगा international court of justice ICJ, या फिर आप सिंपली आईसीजे भी याद कर लो तो I means Indus, C means Chenab, J means Jhelum. ये जो नदियां हैं इनका कंट्रोल किससे दिया गया, इनका कंट्रोल दिया गया पाकिस्तान का। और जो ईस्टर्न रिवर्स हैं, रावी, ब्यास और सतलुज, इसको मैं ऐसे याद करवाता हूँ आपको कि आप रावी एक लड़का है, रावी जो है वो बियर भी पीता है और सुट्टे भी लगाता है। रावी एक लड़का है, वो बियर भी पीता है और सुट्टे भी लगाता है। इस तरह के एग्जाम्पल्स मुझे यूज नहीं करनी चाहिए, बट याद करवाने के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, है ना। तो देखो अगर पाकिस्तान को कौन सा मिला, international court of justice ICJ, यानी कि इंडस, चेनाब और झेलम। और इंडिया को कौन सा मिला, रवि बियर पीता सुट्टे लगाता है, रावी, ब्यास और सतलुज। तो इंडिया को इन तीन नदियों का कंट्रोल मिल गया। या फिर आप डायरेक्टली आरबीएस के ट्रिक से भी इसे याद कर सकते हो। तो देखो जो ऊपर की नदियां हैं, इंडस हो गया, झेलम हो गया, चेनाब हो गया, ये नदियों का कंट्रोल मिला पाकिस्तान को। और नीचे रावी हो गया, ब्यास हो गया, सतलुज हो गया, इनका कंट्रोल मिल गया हमारे इंडिया को। अभी कहानी आगे समझते जाइए कहानी क्या रहने वाली है। यानी कि ये जो इनका एनुअल फ्लो रहता है वो 41 बिलियन क्यूबिक मीटर रहता है, 33 मिलियन एकड़ फीट के हिसाब से आप बोलो। ये यूनिट्स भी एक बार देख लीजिएगा, एग्जाम में काम आ सकती है। कहने का मतलब है कि इन सभी नदियों की अगर हम बात करें, जो टोटल फ्लो जाता है पाकिस्तान में, आप इस तरह से समझिए कि पाकिस्तान के पास जो 80% वाटर जा रहा है पूरे इंडस रिवर सिस्टम का। और अगर हम इंडिया की बात करेंगे 20% जो है वो इंडिया के पास है, अगर पूरे इंडस रिवर सिस्टम की बात करें, क्योंकि ये रावी ब्यास तो इतनी बड़ी नदियां नहीं है, ये बड़ी बड़ी नदियां हैं, तो इनका पाकिस्तान को यूज करने को कहा जा रहा है। अभी फिलहाल आगे बढ़ेंगे, आपको और क्लैरिटी मिलती जाएगी, दिमाग में कई तरह के डाउट आपके आ रहे होंगे। अभी इंडस वाटर ट्रीटी तो ठीक है, आपको मैंने बता दिया कि फिलहाल के टाइम पे जब ट्रीटी साइन होती है, समझौते के बाद क्या हुआ, समझौते के बाद इस तरह से दो तरह से western rivers eastern rivers divide कर दी। वेस्टर्न रिवर्स का कंट्रोल पाकिस्तान में, ईस्टर्न रिवर्स का कंट्रोल इंडिया के पास में। अभी आगे कहानी समझो होता क्या है। देश आजाद हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद होता है, तो Indus Indo Pakistani border dispute होता है 1948 का। देश आजाद हो गया, देश के आजाद होने के कुछ दिनों के बाद यहाँ पर जो है वो डिस्प्यूट हो जाता है रिवर्स को लेकर, पानी को लेकर।
वही कहा गया कि वाटर राइट्स को लेकर जो है इनमें डिस्प्यूट आ जाता है और अप्रैल 1948 की ये बात करी जा रही है eight months after their independence, आज़ादी के आठ महीनों के बाद ही जो है, यानी कि अप्रैल 1948 की बात करें कि पानी के पास किसका राइट होगा, किसके पास कितना पानी जाना चाहिए इन रिवर्स वगैरह का, क्योंकि एग्रीकल्चर करना है और भी हज़ारों तरह के काम करने, Economy में भी स्टेबल है उस पर भी फोकस वगैरह करना है, वाटर बड़ा इंपॉर्टेंट, आप सभी इसके बारे में समझ सकते हो। तो किस तरह से इस वाटर को कितना पानी मिलना चाहिए, क्या रहना चाहिए, इसको लेकर डिस्प्यूट यहाँ पर इंडिया और पाकिस्तान के बीच में स्टार्ट हो गए थे। और हुआ क्या इवेंचुअली हुआ क्या यहाँ पर बीच में, ये आठ महीने बाद की बात करें आज़ादी के, जो ईस्ट पंजाब प्रोविंस है इंडिया का, ये क्या कर देता है, जो पाकिस्तान की तरफ वेस्ट पंजाब प्रोविंस है पाकिस्तान के, या फिर आप ऐसे कह लो इंडिया जो है वो पाकिस्तान की तरफ से जो पानी जा रहा होता है उसे क्या कर देता है, बंद कर देता है, रोक देता है, आप इस तरह से यहाँ पर कह लो। अब पाकिस्तान में पानी अगर जाना रुक जाएगा तो वहां पे क्या है, सूखा पड़ जाएगा, इरिगेशन नहीं होगा, एग्रीकल्चर नहीं होगा और भी हजारों तरह की प्रॉब्लम्स को फेस करेंगे। लेकिन होता क्या है कि अब इंडिया ने पानी रोक दिया, लेकिन उनको पानी की जरूरत है वहां पर, तो ये जो सिस्टम था इसे रिज्यूम कर जाता है पांच हफ्तों के बाद। कैसे पांच हफ्तों के बाद इंडिया मान जाते कि हाँ, या फिर ईस्ट पंजाब प्रोविंस कैसे मानता है कि हाँ पानी, हमने जो पानी रोका वो नहीं रोकेंगे, क्योंकि एक यहाँ पर एक एग्रीमेंट यहाँ पर साइन करा जाता है, एक नेगोशिएशंस के बाद एक एग्रीमेंट यहाँ पर आता है। उसी एग्रीमेंट की बात करेंगे, उसे ही यहाँ पर कहा जाता है इंटर डोमिनियन अकॉर्ड, या फिर कह लो inter dominion accord of May four nineteen forty eight। क्योंकि अप्रैल में डिस्प्यूट सामने आता है, एक महीने के बाद पांच हफ्ते की मैंने बात की, एक महीने के बाद जो है यानी कि फोर्थ ऑफ मई 1948 को एक एग्रीमेंट साइन होता है। इसे इंटर डोमिनियन अकॉर्ड बोलो या फिर दिल्ली अकॉर्ड बोलो, 1948 का एक ही बात रहने वाली है। सिंपल लैंग्वेज में ये कहा गया कि इंडिया जो है जितना पानी उनको चाहिए, सफिशिएंट पानी जो है वो वहां पे पाकिस्तान को सप्लाई वगैरह करेगा, बट पाकिस्तान को एनुअल पेमेंट्स यहाँ पर जो है वो करनी होंगी, इतना क्लियरली यहाँ पे मेंशन करा गया था। और पाकिस्तान इनिशियल लेवल पे मान जाता है और जो वाटर इंडिया ने रोके रखा था वो दोबारा से रिज्यूम कर देता है। ये बेसिक सा रहता है कि स्टार्टिंग में कंफ्लिक्ट कैसे बना, देश आज़ादी के बाद जो है वो पहला कंफ्लिक्ट आपके सामने आ चुका है, किस तरह से रहते हैं। अब आगे की तरफ बढ़ते हैं। Indus Water Treaty की मैं बात करूं, कब इसे साइन करा गया, 1960। आपको मैंने क्या कहा, 19 सितंबर 1960 को जो है वो Indus Water Treaty को साइन करा गया। ये आप पॉइंट आपको मैंने पहले क्लियर कर दिया, कराची में साइन करा गया, मीडिएटर कौन था, वो सारी बातें बता दी। लेकिन ऐसा नहीं है कि यहाँ पर ये क्या होगा, ऐसा नहीं है कि मतलब हम बोलेंगे कि हाँ, इसको पहले भगा दूं पीछे, यहाँ पर चल पीछे। ऐसा नहीं है कि यहाँ पर 1960 की मैं अगर बात कर रहा हूँ तो 1960 में ही बातचीत स्टार्ट हुई, तो 1960 में ही यहाँ पर जो है वो नेगोशिएशंस कंप्लीट हुई और ट्रीटी साइन कर दी गई। इस ट्रीटी को साइन करने के लिए नाइन इयर्स का टाइम लगा, इतने सालों तक नेगोशिएशंस चलती रही, मतलब बातचीत एक दूसरे से करते रहे, उसके बाद इस जगह तक, इस मतलब मकान तक पहुंचे कि यहाँ पर इनको जो है ट्रीटी साइन करना पड़ा। एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट है जहाँ पे आपको कंफ्यूजन हो सकता है, एग्जाम में क्वेश्चन बन जाए।
ट्रीटी साइन तो करेगी 19 सितंबर 1960 को, लेकिन ये इफेक्ट में कब से आई? जैसे हम बोलते हैं ना कि jammu kashmir के बारे में पढ़ते हैं, अभी हाल ही में रीऑर्गेनाइजेशन बिल के बारे में, ये 5 अगस्त को ये राज्यसभा में आया था, 6 अगस्त को लोकसभा में आया था, 9 अगस्त को प्रेसिडेंट ने साइन कर दिए, 9 अगस्त को प्रेसिडेंट ने साइन कर दिए, लेकिन ये इफेक्ट में कब से आया, यूटी कब से बना? 31 अक्टूबर से बना था। साइन कब करे और यूटी कब बना, अलग अलग डेट है, है ना। जैसे हम बोलते हैं हमारे देश का संविधान जो हमने अडॉप्ट 1949 में किया, इफेक्ट कब में से आया 1951 से, यानी कि जिस तरह से हम बातें करते हैं इफेक्ट में इफेक्टिव डेट अलग होती है, साइन वाली डेट अलग होती है, वैसे यहाँ पर भी देखने को मिलता है। indus water treaty को साइन तो करा गया 1 अप्रैल 1960 को, लेकिन ये इफेक्ट में कब से आता है? इफेक्ट में आता है, सॉरी 19 सितंबर 1960 को साइन करा गया था, बट ये इफेक्टिव कब से होती है? 1 अप्रैल 1960 से, यानी कि साइन करने के पहले की डेट है, साइन सितंबर के मंथ में 1960 में, लेकिन इफेक्टिव कब से है? 1 अप्रैल से। यह आर्टिकल 12 कहता है। अब इसमें आर्टिकल भी indus water treaty के वो भी शॉर्ट में समझ लेंगे। तो यहाँ पर समझिए होता क्या है कि 19 सितंबर 1960 को आपके सामने फाइनल आपको मैंने इमेज भी दिखाया, यहाँ के जवाहरलाल नेहरू थे, आयुब खान के, वो साइन कर रहे हैं वहाँ पे, मीडिएटर वर्ल्ड बैंक की बात करें उनकी मौजूदगी में वहाँ पे साइन वगैरह चल रहे हैं। वो बिल्कुल लीगल वे में, जैसे कहते हैं ना कागजी कार्रवाई हम सिंपल लैंग्वेज में कहते हैं ना, पेपर्स वगैरह हैं, डॉक्यूमेंटेशन, उसके हिसाब से साइन करे जा रहे हैं, वो सब कुछ 1900 सितंबर में होते हैं। लेकिन इससे पहले भी कई तरह की मीटिंग हुई, जैसे एक फेमस मीटिंग होती है दिल्ली वाली 1960 की, जो कि 1 अप्रैल 1960 में होती है। इसमें ये पहले आपस में बातचीत कर लेते हैं कि हाँ हम इस ट्रीटी में साइन करेंगे, पहले बातचीत होगी तभी तो साइन वगैरह करेंगे ना। वो सारी डील जो होती है, वर्बली जो डील होती है दिल्ली वाली, वो 1 अप्रैल 1960 को होती है। तो ये कहते हैं कि हाँ 19 सितंबर 1960 को तो हम कर रहे हैं, लेकिन हमारी जब बातचीत हुई थी ना लास्ट टाइम पे दिल्ली में, जब हमने एग्रीमेंट करा था, हमने डिस्कशन वगैरह कर रहे थे, तो एक काम करते हैं उस डेट से ही इस ट्रीटी को हम इफेक्टिव मानते हैं, उस डेट से ही ट्रीटी जो है इंप्लीमेंट में लाई जाएगी, समझ गए। तो साइन करने की डेट अलग है, लेकिन इंप्लीमेंट कब करा गया, इफेक्टिव डेट क्या है वो अलग है। साइन बाद में करा गया, इफेक्टिव डेट पहले आ जाती है। अब इसमें जब आप इसके आर्टिकल्स वगैरह पढ़ते हो indus water treaty के, उसमें कई सारे नाम आपको देखने को मिलेंगे। एक ट्रांजिशन पीरियड भी देखने को मिलता है। वो ट्रांजिशन पीरियड क्या है? वो ट्रांजिशन पीरियड यहाँ पर आपको देखने को मिलता है 10 ईयर्स का, क्योंकि 19 सितंबर 1960 को ट्रीटी साइन करी गई है। 10 साल के बाद अगर आप, या सॉरी, इफेक्ट में कब से आई थी? इफेक्ट में 1 अप्रैल 1960 से आई है। अगर 10 साल बाद की बात करेंगे तो 1 अप्रैल 1970 हो जाएगा। तो 1 अप्रैल में नहीं जाएंगे, 31 मार्च में जाएंगे, एक दिन पहले की बात करेंगे। यानी कि पूरे 10 इयर्स का टाइम यहाँ पे रखा गया था ट्रांजिशन पीरियड का। ये ट्रांजिशन पीरियड क्या था आपको मैं वो समझा देता हूँ, उसके लिए हमें दोबारा से आना पड़ेगा इस वाली स्लाइड में।
यहाँ पर मैंने आपको क्या बताया था कि देखो जो ईस्टर्न रिवर्स हैं, ईस्टर्न रिवर्स का हंड्रेड परसेंट यूज कौन करेगा, क्योंकि आपने यहाँ पर बोला होगा कि यार पाकिस्तान को इतना सारा पानी मिल रहा है, इंडिया को इतना मिल रहा है। इंडिया को क्या कहा गया, आपकी जो ईस्टर्न रिवर्स हैं, रावी हो गया, ब्यास हो गया, सतलुज हो गया, आप इसको हंड्रेड परसेंट अपने तरीके से यूज कर सकते हो। आप इन पे डैम बनाओ, जो मर्जी करो, आपकी अपनी मर्जी है। फुल कंट्रोल इंडिया को इनका दिया गया। लेकिन जो वेस्टर्न रिवर्स हैं, ये जो वेस्टर्न रिवर्स की मैं बात कर रहा हूँ, इन वेस्टर्न रिवर्स में भी कुछ कंट्रोल इंडिया को दिया गया। वो कैसा दिया गया वो कुछ टाइम के बाद मैं आपको समझाऊंगा कि इंडिया के पास इनका तो पूरा कंट्रोल था ही था, इन रिवर्स के पानी को भी इंडिया यूज कर सकता है किस तरीके से, वो कुछ टाइम के बाद आपको क्लियर हो जाएगा। तो जब मैं बात करूं ईस्टर्न रिवर्स को इंडिया पूरे हंड्रेड परसेंट वे में यूज कर रहा है, तो पाकिस्तान के पास अभी प्रॉपर इरिगेशन सिस्टम नहीं था, कैनाल वैसे डेवलप नहीं कर रहे थे कि खेतों में पानी जाएगा, सिंचाई वगैरह करेंगे, क्योंकि अभी भी देश आजाद होता है तो इतने जल्दी सारे कामकाज कैसे कर लेंगे। तो जैसे यहाँ से इंडिया इंडिया की तरफ से इन चैनल्स के थ्रू पानी वगैरह वहाँ पे जा रहा है, इरिगेशन सिस्टम वहाँ पे चल रहा है, तो अगर हम अचानक से इनका पूरा सौ परसेंट पानी अगर इंडिया अपने हिसाब से यूज करेगा, पाकिस्तान को प्रोवाइड नहीं करेगा या डाइवर्ट करेगा, डैम वगैरह कुछ ना कुछ बनाना स्टार्ट कर देगा, तो पाकिस्तान किस तरह से अपना काम वगैरह चलाएगा। तो इस ट्रीटी में ये कहा गया था कि टेन इयर्स का ट्रांजिशन पीरियड है, दस सालों का समय है पाकिस्तान के पास कि आप अपने प्रॉपर चैनल वगैरह बना लो, अपना सिस्टम वगैरह तैयार कर लो, सो that आपको इंडिया के इन रिवर्स पे डिपेंड ना रहना पड़े। तो वो था ट्रांजिशन पीरियड, यानी कि जो इंडिया कह रहा है कि हम सौ परसेंट इसका यूज कर सकते हैं, वो indus water treaty जब साइन करे गई थी उसके टेन इयर्स के बाद से इंप्लीमेंट होता है, उसके दस साल यानी कि नाइनटीन सेवेंटी के बाद से इंडिया जो है इसका हंड्रेड परसेंट यूज कर सकता है। तो उससे पहले पाकिस्तान में ऐसे काम चलता, पाकिस्तान को ऐसे काम चलाने दिया जाए, उनको भी सपोर्ट करना जरूरी था। तो इसीलिए ट्रांजिशन पीरियड, उम्मीद करता हूँ ट्रांजिशन पीरियड टेन इयर्स का है, इसका मतलब क्या रहा होगा आपको ये थोड़ा सा समझ आएगा कि पाकिस्तान को टाइम दिया गया था कि आप इस टाइम अपने सिस्टम को सेट कर सकते हो। अब हम बात करते हैं, और यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है ये Indus India Pakistan and International Bank for Reconstruction and Development nineteen sixty की बात करेंगे, जो कि कराची में साइन करा गया। इसके प्रोटोकॉल की बात करेंगे, ट्रीटी तो इस टाइम पे साइन करेगी लेकिन बाद में कुछ प्रोटोकॉल बनाए गए थे। वो प्रोटोकॉल की अगर बात करेंगे, पहला एक जो है एक साइन जो यहाँ पे सत्ताईस नवंबर को होते हैं, एक सेकंड दिसंबर को, ट्वेंटी थ्री दिसंबर उन्नीस सौ साठ को होते हैं। ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट बन जाता है, यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में, कुछ टाइम के बाद आपको क्लियर करवाऊंगा। जैसे यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है कि indus water treaty कब साइन करी जाती है, नाइनटीन सितंबर नाइनटीन सिक्सटी को। इफेक्ट में कब से आती है, फर्स्ट अप्रैल नाइनटीन सिक्सटी को। लेकिन अगर आपसे पूछेगा indus water treaty प्रोटोकॉल के बारे में, तो प्रोटोकॉल के तीन अलग अलग डेट हैं। पहला जो साइन होता है सत्ताईस नवंबर को, सत्ताईस नवंबर को किसने साइन किए, पंडित जवाहरलाल नेहरू को। सेकंड दिसंबर को कौन साइन करता है, मोहम्मद अयूब खान पाकिस्तान की तरफ से। और ट्वेंटी थर्ड दिसंबर को जो इंटरनेशनल बैंक है रिकंस्ट्रक्शन डेवलपमेंट वर्ल्ड बैंक की बात करेंगे, उसकी तरफ से W A B I T I L I F F इस तरह से नाम है। ये जो वर्ल्ड बैंक की तरफ से साइन जो तेईस दिसंबर को करे जाते हैं। एग्जाम में डिफिकल्ट क्वेश्चन यहाँ से बना सकता है वो कि Indus Water Treaty प्रोटोकॉल कब साइन करा गया था, तो प्रोटोकॉल के तीन अलग अलग डेट हैं, है 1960 ही है, एक 27 नवंबर है, बाकी दो डेट दिसंबर की देखने को मिलती है, एक दो दिसंबर एक तेईस दिसंबर। तो ये पॉइंट भी आपको समझ आ गया होगा। आगे की तरफ चलते हैं। जब Indus Water Treaty की बात करते हैं, जैसे कोई भी एक्ट होता है, बिल होता है, कानून होता है, उसमें कई तरह के आर्टिकल्स आपको बताए होते हैं। वैसे यहाँ पर भी कई तरह के आर्टिकल्स हैं, कितने हैं यहाँ से आपको क्लियर हो जाएगा। ये देखिए कितने आर्टिकल्स देखने को मिल रहे हैं, ट्वेल्व आर्टिकल देखने को मिल रहे हैं। इसका मतलब Indus Water Treaty में टोटल कितने आर्टिकल आ गए, बारह आर्टिकल आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। अब उन आर्टिकल्स में क्या क्या है शॉर्ट में वो समझ लेते हैं, बाकी आपको खुद ही समझ जाएगा इस आर्टिकल्स में लिखा क्या होगा। जो आर्टिकल वन आता है हमारे Indus Water Treaty का, उसमें डेफिनेशंस बताई गई। डेफिनेशंस का मतलब कि इफेक्टिव डेट का मतलब क्या है, जैसे आई बी आर डी का मतलब क्या है, एक ट्रांजिशन पीरियड क्या है, समझ गए हो? कुछ इस तरह के जो मेन मेन पॉइंट्स है ना पूरी Indus Water Treaty में बार बार यूज करते जाएंगे, उनके लिए बताया गया सिंपल लैंग्वेज में उसका मतलब क्या होता है, यानी कि डेफिनेशंस बताए गए ताकि किसी को कंफ्यूजन वगैरह ना हो। तो आर्टिकल वन किससे डील करता है Indus Water Treaty का, ये डील करता है डेफिनेशंस के साथ। Article number two Indus Water Treaty का किससे डील करता है, ये ईस्टर्न रिवर से रिलेटेड जो प्रोविजंस हैं, यानी कि ईस्टर्न रिवर का कंट्रोल किसके पास है, इंडिया के पास। कौन सी थी, रावी बियर पिता सुट्टा लगाता है ना, रावी ब्यास सतलुज बताया था। तो आर्टिकल नंबर टू जो है वो ईस्टर्न रिवर के प्रोविजंस के बारे में बताता है। वैसे आर्टिकल नंबर तीन जो है वो वेस्टर्न रिवर जो कि पाकिस्तान के कंट्रोल में, कौन सी वाली बताइए आपको, आईसीजे, इंडस चिनाब झेलम। जो आर्टिकल नंबर थ्री है वो वेस्टर्न रिवर्स के प्रोविजन बताता है, यानी कि वेस्टर्न रिवर्स का मैंने आपको बताया कि इंडिया जो ईस्टर्न रिवर्स को सौ परसेंट यूज कर सकता है, लेकिन वेस्टर्न रिवर्स को भी यूज कर सकता है। कैसे, अगर डोमेस्टिक यूज पे वो करना चाहे वो डोमेस्टिक यूज पे इन नदियों के पानी को यूज कर सकता है। नॉन कंजप्टिव यूज मतलब जैसे फिशिंग इंडिया वहां पे कर सकता है, नेविगेशन वगैरह का सिस्टम चला सकता है, तो इंडिया को कोई रोकेगा नहीं वहां पे, इन पानी वगैरह इंडिया नेविगेशन करेगा या फिशिंग वगैरह करना चाहेगा, कोई इंडिया में पाबंदी नहीं है, कोई रुकावट नहीं है। एग्रीकल्चरल यूज की बात करेंगे, इंडिया से एग्रीकल्चर के पर्पज से यूज कर सकते हैं। अगर हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर मतलब इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करनी है पानी की हेल्प से, लेकिन वो रन ऑफ रिवर प्लांट होना चाहिए। रन ऑफ रिवर प्लांट मतलब क्या है, हमारे पास टरबाइन रहते हैं, है ना, जैसे बिजली पैदा करने के कई सारे तरीके हैं। एक तो होता है कि आप जैसे वो मतलब थर्मल पावर प्लांट हो जाएंगे, कई तरह के पावर प्लांट होते हैं, लेकिन यहाँ पर आप क्या बना सकते हो, आपके पास टरबाइन है, टरबाइन के ब्लेड इस तरह से बने हुए, मैं अजीब गरीब तरह के ब्लेड्स बना रहा हूँ, ये अपने वाटर यहाँ से वाटर आ रहा है, इन पे स्ट्राइक कर रहा है, ये ब्लेड घूम रहे हैं, ब्लेड घूमते तो इसको मतलब बिजली पैदा होती है, सिंपल लैंग्वेज में ऐसा समझो। तो मतलब पानी आ रहा है, इन ब्लेड्स को घुमा रहा है फोर्स से, ब्लेड्स घूम रहे हैं, फिर वाटर अपना आगे की तरफ निकल जा रहा है, पाकिस्तान की तरफ जा रहा है। तो इससे क्या हो रहा है, बिजली भी पैदा हो रही है और जो वाटर का फ्लो है पाकिस्तान में वो भी जा रहा है, वो इंडिया कंज्यूम नहीं कर पा रहा, चाहे यूज कर रहा है लेकिन इंडिया पानी को रोक नहीं पा रहा। तो इस तरह से जो है वो इंडिया ये काम भी कर सकता है।
तो इन्हीं पे जो है वो हाइड्रोइलेक्ट्रिक जब प्रोजेक्ट इंडिया बनाता है तो इसी पे सारे इश्यूज क्रिएट होते हैं, तो यही आपको समझना पड़ेगा। इसी पे इकोनॉमी वगैरह सब कुछ डिपेंड करता है, इसी के सारे केस वगैरह चल रहे हैं। तो आर्टिकल नंबर वन में क्या बताता है, आपको डेफिनेशन बताता है। आर्टिकल नंबर टू में ईस्टर्न रिवर से कंट्रोल के बारे में बताएगा, ईस्टर्न रिवर को लेकर क्या प्रोविजन है। आर्टिकल नंबर थ्री में वेस्टर्न रिवर को लेकर क्या प्रोविजन है। आर्टिकल नंबर फोर की बात करेंगे, इसमें आपको बताता है दोनों को कंबाइन करता है, ईस्टर्न रिवर्स को भी और वेस्टर्न रिवर्स को भी। आर्टिकल नंबर फाइव में फाइनेंशियल प्रोविजंस के बारे में बताया गया है और आर्टिकल नंबर सिक्स में एक्सचेंज ऑफ डाटा, मतलब कि कितना वाटर इंडिया की तरफ से वहां जा रहा है, वहां से कितना यहाँ पे यूज किया जा रहा है, इस तरह से डाटा वगैरह एक्सचेंज करना है, किस तरह से करना है, महीने के बाद करना है, साल के बाद करना है, वो सारी डिटेल्स इसमें आर्टिकल नंबर सिक्स में बताई गई हैं। तो पहले छह आर्टिकल समझ आ गए। पहले में डेफिनेशंस है, दूसरे में प्रोविजंस जो ईस्टर्न रिवर को लेकर है, तीसरे में प्रोविजन जो वेस्टर्न रिवर को लेकर है। आर्टिकल नंबर फोर में दोनों रिवर्स के प्रोविजन को मिक्स करके बताया गया है। आर्टिकल नंबर फाइव में फाइनेंशियल पैसों को लेकर प्रोविजंस बताया और आर्टिकल नंबर सिक्स में ये एक्सचेंज ऑफ डाटा के बारे में बताया गया। आर्टिकल नंबर सेवन में फ्यूचर कोऑपरेशन, फ्यूचर में कैसे कोऑपरेशन कोऑपरेट करना है उसके बारे में बताया गया। आर्टिकल नंबर यहाँ पे मैंने बात की सिक्स तक हमने कर लिया था, सेवन की मैं बात कर रहा हूँ, फोर फाइव सिक्स तक हमने कर लिया, ठीक है, three four five six. Seven में बताया गया कि फ्यूचर कोऑपरेशन के बारे में। आर्टिकल नंबर एट में परमानेंट इंडस कमीशन के बारे में बताया गया है, ये भी जरूरी बन जाता है। परमानेंट इंडस कमीशन क्या है, इंडिया और पाकिस्तान क्या करेंगे, अपनी तरफ से जो है पोस्ट क्रिएट करेंगे कमिश्नर की, उसको बोलेंगे permanent post of commissioner. India भी अपनी तरफ से क्रिएट करेगा, पाकिस्तान भी अपनी तरफ से क्रिएट करेगा। ये दोनों कमिश्नर जब इंडिया पाकिस्तान ने अपॉइंट कर लिए, ये दोनों कमिश्नर मिलके क्या बनाएंगे, ये दोनों कमिश्नर मिलके तो परमानेंट इंडस कमीशन बनाएंगे। ये कमीशन रेगुलर बेसिस पे मिला करेगा, कम से कम साल में एक बार, एक बार इंडिया में मिलेगा, एक बार पाकिस्तान में मिलेगा, और जो भी डिस्प्यूट्स होंगे, जो भी प्रॉब्लम वगैरह होंगे वो सॉल्व करता जाएगा। ये था परमानेंट इंडस कमीशन, समझ गए हो? तो इसके बारे में आर्टिकल नंबर एट में बताया गया है। तो एग्जाम में कुछ भी पूछ सकता है, किसी भी तरह से पूछ सकते हैं। परमानेंट इंडस कमीशन में कितने मेंबर होते हैं, कौन सा आर्टिकल परमानेंट इंडस कमीशन के बारे में बताता है, फ्यूचर कॉपरेशन के बारे में कौन सा आर्टिकल बताता है, इस तरह से क्वेश्चन बन सकते हैं। अभी आर्टिकल नंबर एट में क्या है, permanent Indus commission. Article number nine में क्या है कि डिफरेंस और डिस्प्यूट्स को किस तरह से सेटल करना है, वो आर्टिकल नंबर नाइन में बताया गया है। आर्टिकल नंबर टेन में बताया गया इमरजेंसी प्रोविजंस के बारे में। आर्टिकल नंबर इलेवन में जनरल प्रोविजंस है और आर्टिकल नंबर ट्वेल्व में फाइनल प्रोविजंस है। तो आर्टिकल सात से बारह क्या है, पहले फ्यूचर कॉपरेशन, फिर परमानेंट इंडस कमीशन, फिर डिफरेंस कैसे सेटल करने, फिर इमरजेंसी प्रोविजन, जनरल प्रोविजन और लास्ट में फाइनल प्रोविजन। इस तरह से बारह के बारह आर्टिकल आपने जो है वो याद कर लेने। आगे चलते और क्या इंपॉर्टेंट रहने वाला है, इस ट्रीटी की बात करेंगे, ये जो ट्रीटी है मतलब इसमें ऐसा नहीं कि परमानेंट इंडस कमीशन ही सॉल्व करे, कई तरह के तरीके बताए गए कि डिस्प्यूट से आप कैसे सेटल कर सकते हो। जैसे क्वेश्चंस की बात करेंगे वो कमीशन हैंडल कर लेगा, परमानेंट इंडस कमीशन है। लेकिन जैसे अगर कोई डिफरेंसेस वगैरह आ गए हैं तो हम इंडिया पाकिस्तान मिलकर क्या कर सकते हैं, एक न्यूट्रल एक्सपर्ट यहाँ पे जो है वो अपॉइंट कर सकते हैं। वो न्यूट्रल एक्सपर्ट घूमेगा, देखेगा क्या डिसीजन वगैरह और अपने डिसीजन वो प्रोवाइड कर देगा। और अगर डिफरेंस है तो न्यूट्रल एक्सपर्ट आप यहाँ पे कर लो, बुला लो, हायर कर लो या उसको अपॉइंट वगैरह कर लो। और अगर डिस्प्यूट्स वगैरह बन जाते हैं तो इसको कहाँ पर लेके जाओगे आप, आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल, जिसको कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन कहा जाता है। समझ लो तीन तरीके, एक परमानेंट इंडस कमीशन, दूसरा है न्यूट्रल एक्सपर्ट आप अपॉइंट कर सकते हो, और तीसरा है कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन आप यहाँ पे ला सकते हो। न्यूट्रल एक्सपर्ट फिर भी ठीक है, डिसीजन दे देगा, बट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन क्या, कोई भी काम वगैरह चल रहा है उस पर डिस्प्यूट आ गया तो ये उनमें स्टे लगा सकता है। स्टे लगाने का मतलब उस पर काम काज आगे चलेगा ही नहीं। ये इंपॉर्टेंट है, आगे समझ, आगे आपके काम आने वाला है, क्यों मैं इसके बारे में आपको समझा रहा हूँ अभी। तो बेसिक बेसिक आपको समझ आ गए, आर्टिकल्स वगैरह भी समझ आ गए होंगे, यहाँ पे भी कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आ रही होगी। आगे चलते हैं और आपको बताना चाहूंगा जेकेपी के अगर आप कोर्सेज ज्वाइन करना चाहते हो, हमारी एप्लीकेशन पर कोर्सेज चल रहे हैं, वीडियो के कमेंट सेक्शन में आपको लिंक मिलेगा, वहां पे जाके आप फुल लेंथ कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हो, उसमें टेस्ट सीरीज आपको आराम से मिल जाएगी। अब यहाँ पर होता क्या है, टेंशन इंडिया पाकिस्तान के बीच में कई तरह के चलते रहे, कई तरह की फुल फ्लेज्ड वॉर वगैरह भी, बट indus water treaty जो है वो कंटिन्यू चलती गई। इसमें किसी तरह का डाउट नहीं, क्योंकि आज भी indus water treaty चल रही है, इसका मतलब इतनी बड़ी लड़ाई हुई तब नहीं रुकी तो अभी क्या रुकने वाली है। बट क्या अभी रिसेंट न्यूज है वो भी समझ लेते हैं। नाइनटीन नाइंटीज़ की बात करें, इंडिया जब अनाउंस करता है कि वो बगलीहार हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट बनाने जा रहा है चिनाब नदी के ऊपर। चिनाब नदी की बात करेंगे, आपको पता है उनके पास किसका कंट्रोल है, आईसीजे, सी का मतलब चिनाब। तो इंडिया चिनाब में एक हाइड्रो प्रोजेक्ट बनाने जा रहा है बगलीहार वाला। इसको लेकर जो पाकिस्तान को प्रॉब्लम होना स्टार्ट होगी, टेंशन इंडिया पाकिस्तान में क्रिएट होगी। हाल ही में किशन गंगा भी बनाया गया झेलम नदी के ऊपर, इस पर भी प्रॉब्लम्स वगैरह क्रिएट हो गई, टेंशन वगैरह क्रिएट हो गई, यहीं से इश्यूज बनना और स्टार्ट हो गए। अभी पहले हमने बात की बगलीहार की, तो बगलीहार के बारे में समझ लेते हैं। Baglihar hydro electric power project, ये भी रन ऑफ रिवर प्रोजेक्ट है, मतलब वाटर टरबाइन को घुमाएगा, आगे निकल जाएगा। चिनाब नदी पर बना हुआ है, कहां पर? रामबन डिस्ट्रिक्ट jammu kashmir में आ जाता है। तो पहला पॉइंट, बगलीहार कौन सी नदी पे है? चिनाब नदी के ऊपर बना हुआ है। जो पावर प्रोजेक्ट था इसे कंसीव 1992 में करा गया, अप्रूवल 96 में मिलता है और कंस्ट्रक्शन 1999 में इसकी करवाई जाती है, स्टार्ट हो जाती है। इस प्रोजेक्ट में दो स्टेजेस हैं, 450 मेगावाट की हर एक स्टेज आपको देखने को मिलती है। जो पहला स्टेज था प्रोजेक्ट का वो 2008-9 में कंप्लीट करा गया और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र उस मनमोहन सिंह थे, वो इसे नेशन को डेडिकेट करते हैं। जो दूसरी स्टेज है वो 2015-16 में कंप्लीट होती है और इसको प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी है वो नेशन को डेडिकेट करते हैं। इसका मतलब बगलीहार जो है वो दो स्टेजेस में इस ये कंप्लीट हो चुका था, आज के टाइम पे चल रहा है। ये बगलीहार की इमेजेस कुछ ऐड करी गई हैं।
तो एक तो बगलीहार को लेकर इश्यूज चल रहे थे, टेंशन की थी, बगलीहार डैम कैसे बना दिया, यहाँ पर नहीं बनाना चाहिए था, इस तरह की टेंशन थी। अभी आगे और भी अभी रिसेंटली क्या है वो भी आपको मैं समझा दूंगा। सितंबर 2016 में क्या हुआ, ये इश्यूज कंटिन्यूसली चलते जा रहे हैं। सितंबर 2016 में क्या होता है, इंडिया की बात करेंगे, उड़ी में आपको पता है यहाँ पे अटैक वगैरह होता है, है ना, यहाँ पे इसको हटा दो यहाँ पे, तो आर्मी बेस में अटैक होता है यहाँ पर, तो 19 सोल्जर्स वहाँ पे शहीद हो जाते हैं। उस टाइम पे एक स्टेटमेंट आती है नरेंद्र मोदी प्राइम मिनिस्टर की तरफ से, blood and water can't flow together, खून और पानी एक साथ नहीं बह सकते। तो इसकी वजह से बड़ी टेंशन क्रिएट हो गई थी, सबने कह दिया कि पानी रोक दिया जाएगा, पाकिस्तान का वहाँ पे वाटर को फ्लो नहीं कर दिया जाएगा, हम अपने डैम बना देंगे, वाटर को स्टोर कर लेंगे। लेकिन एक बात आपको समझनी होगी, वाटर को स्टोर करना कोई आसान काम नहीं है, आप नेचर से छेड़छाड़ नहीं कर सकते। आप कितने बड़े रिजर्वायर बना दोगे पानी को स्टोर करने के लिए, कुछ हो गया बाढ़ के तो हमें इंडिया को ही प्रॉब्लम हो जाएगी। कैसे स्टोर करोगे, कैसे इसको मैनेज करोगे? और पानी का ऐसे क्यों अपना रास्ता बना लेता है, कितना बड़ा इसका, जितने भी बड़ी बड़ी इकोनॉमीज वगैरह होती है ना, वो भी इतने बड़े रिजर्वायर नहीं बनाते, तो इंडिया कैसे बनाएगा, है ना। इंडिया भी डेवलपिंग स्टेज में है, डेवलप्ड भी नहीं, जो, जो है डेवलप्ड कंट्रीज हैं वो भी इतने बड़े रिजर्वायर नहीं बना पा रहे। इवन जैसे इंडिया की बात करते हैं, इंडिया जैसे इंडिया ने इस टाइम पे एक तरह से हिंट दिया पाकिस्तान को तुम्हारा पानी रोक देंगे। चाइना भी तो ऐसे करता है इंडिया के साथ में, लेकिन वो क्यों नहीं कर पा रहा, बड़े डैम क्यों नहीं बना पा रहा, उसको पता है पानी स्टोर करना बड़ा डिफिकल्ट है, बड़े बड़े रिजर्वायर बनाने पड़ेंगे ना, तो उनको भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो फिलहाल आगे की तरफ चलते हैं। अब होता है कि रिसेंटली यहाँ पर दो हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट और हैं जिसपे डिसएग्रीमेंट आ जाती है। यहाँ पर होता है कि किशन गंगा पावर प्रोजेक्ट है, जैसे आपको मैंने बताया ना बगलीहार था पहले, इस पे डिस्ट्रीब्यूट चल रहा था, बाद में किशन गंगा के बारी आ गई। अभी लेटेस्ट बात करेंगे, किशन गंगा अब लेटेस्ट हो चुका है। अब जो डिसएग्रीमेंट इंडिया पाकिस्तान के बीच में आता है वो किशन गंगा पावर प्रोजेक्ट को लेकर आता है 330 मेगावाट का, और रतले जो पावर प्रोजेक्ट है 850 मेगावाट का, इसको लेकर आ चुका है। यानी कि पहले बगलीहार था, अब दो यहाँ पर और आ चुके हैं। जो किशन गंगा की बात करेंगे इसके बारे में अगर मैं आपको बताऊं, ये भी रन ऑफ रिवर प्रोजेक्ट है जो कि झेलम नदी पर बना हुआ है। इसकी कंस्ट्रक्शन 2007 में स्टार्ट करी गई थी और इसको एक्सपेक्टेशंस थी कि 2016 में ये कंप्लीट हो जाएगा। 2011 में इसको काम रुक भी जाता है क्योंकि indus water treaty का डिस्प्यूट चल रहा होता है। बट फाइनली 19 मई 2018 को इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जो है इसका इनॉग्रेशन फाइनली कर ही देते हैं। तो जो ये किशन गंगा है 2018 में तो इसका इनॉग्रेशन हो ही गया, लेकिन रतले वाला जो है ये अभी भी अंडर कंस्ट्रक्शन ही है। दोनों कंट्रीज के बीच में क्या है, अगर यहाँ पे डिसएग्रीमेंट होता है, वहां की से कहा जाए तो इसके डिजाइन फीचर्स हैं, जिस तरह से इसको डिजाइन करा गया वो डिजाइन का मैनर सही नहीं है, और जो प्लांट्स है वो ट्रिब्यूटरीज पे लोकेटेड हैं, इस तरह से लेके ये जो ट्रिब्यूटरीज हैं ये झेलम चेनाब रिवर के ट्रिब्यूटरीज वगैरह, तो यहाँ पे ऐसा नहीं बनना चाहिए।
सॉरी सही तरीके से नहीं बनाया गया है। तो इस तरह के यहाँ पे इश्यूज वगैरह चलना स्टार्ट हो जाते हैं। तो किशन गंगा पर चलता है। दूसरा रतले हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट की बात करेंगे, ये भी रन ऑफ रिवर प्रोजेक्ट है indus water treaty के अंडर, और ये चिनाब नदी पे बना है किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट में। तो ये कहाँ पर है? चिनाब नदी किश्तवाड़ में, ये भी अंडरगोइंग अंडर कंस्ट्रक्शन वाला है। तो इन पर यहाँ पे इश्यूज वगैरह चल रहे होते हैं। पाकिस्तान का यहाँ पे वाटर नहीं बनाना, ये है वो ऐसे वैसे करके। तो अब भी होता क्या है, दोनों देशों के बीच में बड़ी सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट करती हैं। यहाँ पर होता क्या है, इंडिया की तरफ से पाकिस्तान, इंडिया की तरफ से पहले बोला जाता है कि हम एक काम करते हैं, ये डिस्प्यूट वगैरह चल रहा है, हम एक न्यूट्रल एक्सपर्ट लेकर आते हैं, तो आप चुन लीजिए न्यूट्रल एक्सपर्ट वगैरह, वो देख लेगा, उसको लगेगा सही नहीं, हम उसकी बात को मान लेंगे। पाकिस्तान स्टार्टिंग में एग्री कर जाता है, बट कुछ टाइम के बाद पाकिस्तान डिसएग्री करता है, बोलता नहीं हम न्यूट्रल एक्सपर्ट नहीं लगाएंगे। हमेशा आपको मैंने कहा था ना, यहाँ पे दो नाम आपको मैंने बताए थे, कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन की बात करेंगे तो पाकिस्तान बोलता है नहीं न्यूट्रल एक्सपर्ट नहीं, इसको कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के अकॉर्डिंग सॉल्व करवाया जाएगा। इस तरह की बात सामने आती है। और इंडिया को ये होता है कि कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन की बात करेंगे टाइम लगता है, दूसरा ये कि स्टे लगा देता है। अब हमारा काम चल रहा है, हमारी इकोनॉमी सही तरीके से चल रही है, तुम्हारी नहीं चल रही वो अलग बात है, हमारी इकोनॉमी सही तरीके से चल रही है, हमें इसे और आगे बढ़ाना है। अब हमारे प्रोजेक्ट चल रहे हैं, तुम बार बार उसको रोकते जाओगे, बार बार रोकते जाओगे, तो प्रोजेक्ट की कॉस्ट बढ़ जाती है, इंडिया को लॉस रहता है, लोगों को सफर करना पड़ता है, हजारों तरह की प्रॉब्लम सामने आ जाती है, इकोनॉमी में बड़ा इसका इम्पैक्ट पड़ता है कि तुम्हारे प्रोजेक्ट चल रहे हैं, काम चल रहा है, बीच में रोकना पड़ता है, कहीं तो काम बंद करना पड़ता है, दोबारा से फाइनेंस करोगे दोबारा से रुक जाएगा, तो कॉस्ट उसकी जो बढ़ती जा रही है बढ़ती जा रही है, हमें उसको क्या बेनिफिट हो रहा है। तो अगर दोबारा से कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में चला गया तो हमारा काम फिर से स्टे वगैरह लग सकता है, इंडिया इसके लिए मानता नहीं है। इन दोनों के बीच में इस तरह के इश्यूज वगैरह चल रहे होते हैं। तो वर्ल्ड बैंक फाइनली क्या करता है, 31 दिसंबर 2022 की बात करेंगे, वर्ल्ड बैंक बोलता है हम एक काम करते हैं, हम दोनों को अपॉइंट करते हैं, न्यूट्रल एक्सपर्ट को भी करेंगे और कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के भी लेकर आएंगे साथ में। ये वर्ल्ड बैंक डिसाइड करता है। और नवंबर 21 2022 की बात करेंगे, वर्ल्ड बैंक जो है वो दो सेपरेट मीटिंग्स करता है, न्यूट्रल एक्सपर्ट के साथ और चेयरमैन के साथ कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन के। मीटिंग्स की बात क्या होता है, यहाँ पे अक्टूबर 2022 में मिस्टर माइकल लेनो की बात करेंगे, न्यूट्रल एक्सपर्ट अपॉइंट करा जाता है, और प्रोफेसर सेन मर्फी की बात करेंगे, चेयरमैन अपॉइंट करा जाता है कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन। यानी कि वर्ल्ड बैंक ने क्या करा, दोबारा से यहाँ पर आया, एक न्यूट्रल एक्सपर्ट भी अपॉइंट कर जाता है वर्ल्ड बैंक के द्वारा, और एक यहाँ पे चेयरमैन भी अपॉइंट कर जाता है कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन वाला। लेकिन इंडिया क्या करता है, जब मीटिंग्स वगैरह होती है इंडिया पार्टिसिपेट ही नहीं करता, क्योंकि इंडिया को पता है स्टे वगैरह लगा देंगे तो उनको तो कोई लॉस है नहीं, हमारे यहाँ पे लॉस होने जा रहा है। तो इस तरह के इश्यूज वहाँ पे रिसेंटली वगैरह चल रहे थे, ये सब कुछ चलता रहता है।
उसके बाद यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर आपको न्यूज में भी हाल ही में देखने को मिला होगा, ये 2022 की मैं बात करूँ सारे सीन वगैरह वहाँ पे चल रहा था। लेकिन रिसेंटली क्या होता है, 2024 की मैं बात करूंगा, एक आर्टिकल आपके सामने है, no more Indus commission meetings till treaty renegotiated India. Newspaper के आर्टिकल है, India issues notice to Pakistan seeking review of Indus water treaty. Indus water treaty आपको मैंने आर्टिकल बता दिया। Indus water treaty, India serves formal notice to Pakistan seeks modification. India issues formal notice to Pakistan for changes in Indus water treaty. तो अभी हाल ही में इंडिया क्या कर रहा है, इंडिया ने बोला कि पहले का ज़माना अलग था, पहले का सिस्टम अलग था, हम जो ट्रीटी के प्रोविजन है उस पर हम काम करते जा रहे हैं। इंडिया ने पाकिस्तान को नोटिस भेजा और कहा कि हम चाहते हैं कि इसको दोबारा से रिव्यू करा जाए और रिव्यू करने के बाद इस पर डिसीजंस लिए जाएं और नए प्रोविजंस यहाँ पर लाए जाएं। तो इंडिया की तरफ से कहा गया यहाँ पे किसी भी तरह की मीटिंग अब नहीं होगी परमानेंट इंडस कमीशन की, तब तक नहीं होगी जब तक ये 64 old year old Indus water treaty है इसकी इस पर री नेगोशिएशन वगैरह ना करवाई जाए, तब तक हम इस पर जो है वो मीटिंग्स वगैरह नहीं करेंगे। लास्ट मीटिंग दिल्ली में हुई थी मई 2022 में। जनवरी 2023 के बाद इंडिया चार बार तक पाकिस्तान को लिख चुका है कि आप इस ट्रीटी को रिवाइज वगैरह कीजिए। उनकी तरफ से रिस्पॉन्स मिल रहा है वो सेटिस्फैक्टरी नहीं है, बट इंडिया अब जो मीटिंग्स वगैरह नहीं करने जा रहा है, इस तरह के पॉइंट्स आपको यहाँ पे समझने होंगे। तो इंडिया का स्टैंड फिलहाल यही है, ये लेटेस्ट है, एक महीने पहले का अपडेट है, कुछ दिनों पहले का अपडेट है। अभी लेटेस्ट कुछ भी अगर आपके सामने इन्फॉर्मेशन वगैरह आती है मैं आपसे वीडियो बना के शेयर करूंगा। फिलहाल indus water treaty के जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो मैंने आपसे शेयर करे। बाकी कुछ अगर रह गया होगा तो मैं उसके सॉरी बोलना चाहूँगा, फ्लो फ्लो में क्या पता कितनी सारी बातें रह चुकी हैं, बट हाँ इंपॉर्टेंट है आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए। वीडियो को शेयर कीजिएगा। All the best, thank you, जय हिंद।